हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज फिर से हम लोग नंबर सिस्टम की ओर चल रहे हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के जो प्रश्न पिछले वर्षों में पूछे गए हैं उनका संग्रह मेरे पास है और उनको आप देखें, एक कर कर हम आपको हल कराते चल रहे हैं। तो सबसे पहले जो हमने सिलेबस बताया था, उस सिलेबस में पहला चैप्टर हमने संख्या पद्धति दिया था, नंबर सिस्टम दिया था। इस नंबर सिस्टम से दिए गए क्वेश्चन को हम लोग हल करेंगे। ये सभी प्रश्न आपके उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा में पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्न पत्र के सलूशन हैं और उनमें जो क्वेश्चन संख्या पद्धति के आए हुए हैं उनको मैं आपको कराने चल रहा हूं। तो इन प्रश्नों को आप जो है इत्मीनान से देखते चलें, जहां कोई असुविधा हो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें बता सकते हैं। लेकिन आप देखें, सबसे पहले 2013 में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया भाई आपसे 2013 उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2013 में ये प्रश्न आपका संख्या पद्धति से पूछा गया है, नंबर सिस्टम से पूछा गया है। क्वेश्चन में आपसे कहा क्या गया उस बात को आप समझें। एक परीक्षा में आपको दिए गए हैं परीक्षार्थी को प्रत्येक सही उत्तर के लिए 5 अंक मिलते हैं। <clears throat> एक परीक्षा में परीक्षार्थी को सही प्रश्न हल करने के 5 अंक प्राप्त होते हैं। कितने प्राप्त होते हैं? 5 अंक। लेकिन दूसरी चीज आपसे बोला है कि गलत प्रश्न के लिए 2 अंक आपके काट लिए जाते हैं। तो देखो बेटा, सही अंक के लिए 5 अंक आपको प्राप्त होते हैं और गलत अंक के 2 अंक आपके काट लिए जाते हैं। तो उसके बाद बोला है उनके पास प्रश्नों की संख्या कितनी है बेटा? 120। टोटल प्रश्न, प्रश्नों की संख्या, प्रश्नों की संख्या कितने? 120। और उस व्यक्ति को कुल अंक प्राप्त हुए कितना? कुल अंक, कुल अंक उस व्यक्ति को मिले कितने? 285, 285 अंक प्राप्त हुए। आपको समझना है और इसको ध्यान भी देना है। देखो बेटा, कुल प्रश्नों की संख्या आपकी 120, इसमें अब सही और गलत, तो मैं मान नहीं रहा हूं कि अगर उसके पास माना सही प्रश्नों की संख्या कितनी है बेटा? यक्स। तो अब आप देखोगे इसलिए गलत प्रश्नों की संख्या कितनी हो जाएगी? गलत प्रश्नों की संख्या। अब मेरी बात अच्छे से समझने का प्रयास करें। 120 टोटल प्रश्न थे, आपने एक यक्स, अ, यक्स प्रश्न आपने सही कर लिया, तो गलत प्रश्न आपके कितने हुए? 120 माइनस एक्स प्रश्न आपके गलत हो जाएंगे, तो यह हो जाएगा 120 माइनस एक्स।
अगर आपके पास 120 प्रश्न दिए गए हैं, आपने 80 प्रश्न आपने सही किया, तो गलत प्रश्नों की संख्या 120 माइनस अस्सी बराबर कितनी होगी? 40। तो वही चीज हमने किया, आपके कुल प्रश्नों की संख्या कितनी? 120, जिसमें सही प्रश्न आपने किए कितने? यक्स, तो गलत प्रश्नों की संख्या 120 माइनस यक्स होगी। अब दूसरी बात देखें, अगर आप सही प्रश्न करते तो 5 अंक आपको मिलते हैं, एक प्रश्न पर 5 अंक, तो आपने यक्स प्रश्न अटेम्प्ट किया है तो आपको मिलेंगे सही प्रश्नों में आपको प्राप्त अंक हो जाएंगे 5 यक्स। ये बात आपको समझ में आई? अगर 10 प्रश्न आपने सही किया मान लीजिए और उसमें 5 अंक के प्रश्न है तो 5 गुणित 10 50 अंक आपको प्राप्त हुए। उसी तरीके से यहां पर यक्स प्रश्न आपने अटेम्प्ट किया और एक प्रश्न पर 5 अंक आपको मिलने हैं, तो कुल अंकों की संख्या आपको कितनी की 5 यक्स मिल जाएगी। दूसरी बात, अब आप, आपने गलत प्रश्न कितने 120 माइनस एक्स किया है, इनमें 2 अंक आपके कटेंगे। तो भैया आपने मान लो 40 प्रश्न गलत कर लिया और 2 अंक प्रत्येक अंक के कटने थे 40 गुना 180, उसी तरह से 120 गुणित 2 प्रश्न, इतना अंक आपका कट जाएगा, यानी आपके जो प्राप्त अंक हैं उससे घट जाएगा। इसका मतलब यहां पर माइनस लगाओगे और यहां लिखो टू एक सौ बीस माइनस एक्स बराबर बेटा कितना, टू एट्टी फाइव, दो सौ पचासी अंक आपको प्राप्त हुए थे, जिसमें सही अंकों में आपको पांच एक्स अंक मिले और गलत अंकों में ए दो एक सौ बीस माइनस एक्स अंक आपको प्राप्त, मतलब आपके माइनस हो गए, तो उसको फाइव एक्स माइनस दो गुणित एक सौ बीस माइनस एक्स बराबर कितना, दो सौ पचासी। अब इसको हल करोगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, यानी सही अंकों में प्राप्त आपको या कितने प्रश्न आपने सही अटेम्प्ट किया वो आपको प्राप्त हो जाएगा। <clears throat> तो देखो बेटा हो गया पांच एक्स, इसका गुणा करोगे दो सौ चालीस minus minus plus two x equal to two eighty five, पांच और दो कितना हो जाएगा, कितना सात एक्स, इसको आप रिप्लेस कर लोगे two eighty five plus two forty, आप लिखेंगे सेवन एक्स इक्वल टू, ये आपका फाइव हो गया, आठ चार बारह हो गया, दो दो चार एक पाँच, तो बेटा आपको मिलेगा कितना, x equal to five two five upon seven, x equal to seven seven जा फोर्टी नाइन और पांच तीन बचता है, सात पच्चीस पैंतीस, पचहत्तर अंक आप, पचहत्तर प्रश्न आपने क्या किया, सही किया।
इनमें चारों ऑप्शन जो दिए गए हैं उसको भी देख लें। चारों ऑप्शन आपको बेटा दिए गए हैं साठ, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी। देखो आपका A B C and D, साठ, पैंसठ, पचहत्तर और पचासी। अब आपके इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो गया बेटा, करेक्ट हो गया, यानी उसने पचहत्तर प्रश्न आपके करेक्ट अटेम्प्ट किया था। तो क्वेश्चन में कहीं डाउट नहीं होना चाहिए। फिर से मैं आपको रिवाइज कर रहा हूं, आपको दिया गया भाई कुल प्रश्नों की संख्या 120 और उस व्यक्ति को मिले कि कुल दो सौ पचासी अंक प्राप्त होते हैं। तो अब आपके फिर क्वेश्चन में बोला है सही अंकों में उसको पांच, यानी सही प्रश्नों में प्रत्येक प्रश्न पर पांच अंक मिलता है और एक प्रश्न गलत करता है तो उसके दो अंक कट जाते हैं। तो आप सही प्रश्नों की संख्या यक्स माना, गलत प्रश्नों की संख्या इतनी हो गई, तो पाँच यक्स माइनस दो, एक सौ बीस माइनस एक्स बराबर दो सौ पचासी। इसको हल करने से आपको सही प्रश्नों की संख्या दो सौ, एक सौ यानी सेवेंटी फाइव आपको प्राप्त हुई। इस तरीके से ऑप्शन नंबर सी आपका यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट होगा। चलो बेटा दूसरा क्वेश्चन, ये प्रश्न भी आपका 2013 में आया हुआ है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2013 में अगला भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। देखो बेटा आपसे क्वेश्चन कह रहा है 80 और 90 के बीच अभाज्य संख्या है। पहले मैं यहां पे आपका ऑप्शन लिखूंगा क्योंकि बाद में दिक्कत होती है। चलिए तो पहले बोला भैया 80 और 90 के बीच अभाज्य संख्या, 80 और 90 के मध्य अभाज्य संख्या है, ये आपका प्रश्न है भाई। अब पहला ऑप्शन आपको दिया क्या, इक्यासी और तिरासी, 81 एंड 83। सेकेंड ऑप्शन आपको दिया है 83 एंड 87। थर्ड ऑप्शन आपको दिया है 81 एंड 89 और फोर्थ ऑप्शन आपको दिया है 83 एंड 89। अभाज्य संख्या मतलब बेटा जो किसी से न कटे, स्वयं अपने से कटे, उन संख्याओं को हम अभाज्य संख्या कहते हैं। तो इसमें आप देख लीजिए, मैं इन नंबर्स को पूरे को आप लिख रहा हूं। देखो 80 और 90 के मध्य बोला है तो 80 और 90 को पहले छोड़ देना है। ये बात क्लियर हो गई। 80 और 90 के मध्य मतलब 80 और 90 को आपको क्या करना है, छोड़ देना है। अब उसके बीच की जो संख्या उसको लिख लो भाई, इक्यासी, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पचासी, छियासी और सत्तासी, अट्ठासी एंड 89। देखो अभाज्य संख्या जो स्वयं से कटे, मैं प्रत्येक संख्या को आपको दिखाते चल रहा हूं और देखते चलो कैसे इसको हम डिफाइन करेंगे। देखो बेटा इक्यासी जो है तीन से कट जाएगी, नौ से कट जाएगी, तो ये अभाज्य संख्या नहीं होगी, ठीक है। बयासी भी आपकी दो से कट जाएगी, ये भी अभाज्य संख्या नहीं होगी। तिरासी को आप देखो किसी भी संख्या से काटेंगे तो कटने वाली नहीं है, दो से काटे, तीन से काटे, जो भी, तो ये आपका तिरासी यहां पर बच गया भाई। अब 84 भी आपका यहां पर जो है क्या हो गया भाई, दो से कट जाएगा। पचासी भी पांच से कटेगा, सत्रह से कटेगा, सत्रह पच्चीस पचासी हो जाएगा, ये दो से ऑलरेडी कटेगा। ये आपका जो है सत्तासी भी आपका कट जाएगा, किससे, तीन दूनी छह, तीन नवा सत्ताईस, यानी कि तीन से कट गया। अट्ठासी भी आपका कट जाएगा। 89 को अब आप देखो, 89 आपका नहीं कटेगा, टू से डिवाइड नहीं होगा, थ्री से भी डिवाइड नहीं होगा। इस तरीके से ये जो दो नंबर आपको मिले 83 एंड 89, 83 एंड 89, ये आपकी अभाज्य संख्या होंगी, यानी ऑप्शन डी आपका करेक्ट हुआ, ठीक है। इस तरीके से इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। अब आप देखो 80 और 90 के बीच बोला था, और अगर आप 80 और 90 को ले लेंगे तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। तो पहली बार तो आप ये देखें 80 और 90 के बीच की संख्या बोला तो उन संख्याओं को ही आपको लिखना है, उसके बीच आपने अभाज्य संख्या प्राप्त कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बेटा। यह भी प्रश्न आपका जो है 2013 में ही आया हुआ है। प्रश्नों को इत्मीनान से देखते चलें और नंबर सिस्टम से किस प्रकार के प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं उन पर भी आपको अमल करना है, विचार करना है और आपको कोई असुविधा नहीं होगी। देखो बेटा तीसरा क्वेश्चन आपसे दिया भाई, छह लगातार विषम संख्याओं का योग। तो पहले आप ऑप्शन पर विचार करें, छह लगातार विषम संख्याओं का योग। तो देखो भाई इसमें आपसे क्वेश्चन में दिया है कि पहला ऑप्शन दिया है पचास, दूसरा दिया है साठ, फिफ्टी, सिक्सटी, उसके बाद फिर आपसे सेवेंटी टू और एट्टी, बहत्तर और अस्सी। अब मैं आपसे प्रश्न बोल रहा हूं, उसको सुनिए। छह क्रमागत विषम संख्याएं ली गई हैं। अब छह क्रमागत विषम संख्या तो आपको पहले क्लियर हो जाए, है ना। उसके बाद फिर बोला है कि उनमें से सबसे बड़ी संख्या के दोगुने से अड़तीस अधिक, यानी कि छह क्रमागत संख्याओं का योग सबसे बड़ी संख्या के दुगने से अड़तीस अधिक है, तो वो विषम संख्याएं आप प्राप्त कीजिए। यानी आपको फाइंड करनी है कि उन संख्याओं का योग कितना होगा। देखो बेटा फिर इस क्वेश्चन समझ लो, छह विषम संख्या, कितनी विषम संख्या, का योग आपको प्राप्त करना है। छह विषम संख्याओं का योग प्राप्त करना है, ठीक है। लेकिन कंडीशन के अकॉर्डिंग पहले उसकी वैल्यू तो प्राप्त करो, है ना। तो मान लीजिए, माना छह विषम संख्याएं, माना छह विषम संख्या ले लो भाई, कौन कौन, एक्स ले लिया, एक्स प्लस टू ले लिया, एक्स प्लस फोर ले लो भाई, है ना, x plus six, x plus eight, देखो या one two three four five, और ये हो गया कितना, एक्स प्लस टेन। ये छह विषम संख्याएं आपके पास ली गई, एक दो तीन चार पांच छह। अब प्रश्नानुसार अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा भाई इनका योगफल छह विषम संख्याओं का योग यानी क्या हो जाए, x plus x plus two, x plus four, x plus six. देखते चलें किस तरह से ये क्वेश्चन आपके हो रहे हैं, इनको आपको समझने की जरूरत है। ये बोला है छह विषम संख्याओं का योग सबसे बड़ी संख्या के, सबसे बड़ी संख्या के दो गुने से अड़तीस अधिक है। देखो बेटा सबसे बड़ी संख्या कौन है, एक्स प्लस टेन है। तो यहां पर ध्यान देने की बात है, इन संख्याओं का योगफल सबसे बड़ी संख्या के दो गुने, two into x plus ten equal to thirty eight. छह संख्याओं का योगफल सबसे बड़ी संख्या के दो गुने से अड़तीस अधिक है, तो आपको प्राप्त करना है इन छह संख्याओं का योगफल आपको प्राप्त करना है। तो मेरे ख्याल से प्रश्न आपको क्लियर हुआ। छह विषम संख्याओं का योगफल, उनमें से सबसे बड़ी संख्या के दो गुने से अड़तीस अधिक है, तो उन छह संख्याओं का योगफल आपको प्राप्त करना है। तो देखो बेटा इसको हल कर लीजिए। आप देखो एक दो तीन चार पाँच छः, कितने यक्स हैं, छः, छः यक्स ये हो गया। अब देखो दस आठ अट्ठारह, दो बीस चार चौबीस अट्ठाईस दो तीस, प्लस आपको हो गया तीस माइनस, यहां देखो टू यक्स, यहां पर माइनस ट्वेंटी टू टेन जा दो धम्मा बीस बराबर अड़तीस। छह एक्स में से दो एक्स निकालोगे बेटा कितना, चार एक्स, तीस में से आप बीस निकालोगे कितना हो गया, दस बराबर अड़तीस। तो चार एक्स अड़तीस माइनस आपका दस हो जाएगा, चार एक्स बराबर अट्ठाईस हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा बेटा अट्ठाईस बटा चार, यानी कि एक्स की वैल्यू आपको मिल गई कितनी, सेवन।
कितनी मिल गई भाई? X की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन। अब आपको क्या करना है? इन संख्याओं का योगफल प्राप्त करना है। तो उन संख्याओं का योगफल आपको कितना मिला है? सिक्स एक्स प्लस थर्टी मिला है। यहां पर x की वैल्यू पुटअप कर दो। तो अब आप देखो इन संख्याओं का योग, छह संख्याओं का योग बराबर कितना हो गया भाई? सिक्स एक्स प्लस थर्टी। यहां पे x की वैल्यू पुटअप करोगे कितना? सात प्लस तीस, आपको कितना मिलेगा? बयालीस प्लस तीस। आपने देखा भाई कितना आया आपके पास? सेवेंटी टू। यानी कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है भाई? सी आपका करेक्ट है। क्वेश्चन निश्चित रूप से आपको क्लियर होगा और इस तरीके से आप नंबर सिस्टम के क्वेश्चन को टेकअप करेंगे। ये आपको भैया प्रैक्टिस के लिए मैं आपको बताते चल रहा हूं और इनको आप मन में आप तुरंत फटाफट हल कर लोगे। अगर आपके अंदर प्रैक्टिस हो जाएगी तो सीधे आप ये लिख के और तुरंत सॉल्व करोगे, आपका टाइम भी बचेगा और क्वेश्चन थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। ये चौथा जो सवाल है आपका, ये भी आपका आया हुआ भाई कब? 2009 में। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2009 में ये प्रश्न आपसे पूछा गया है और ये आपका सिंपल क्वेश्चन है, देखिए। ठीक है, चलिए देखो बेटा, ये आपका उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2009 का क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से लिया गया है। ठीक है, हम आपको कलेक्शन ऑफ क्वेश्चन यानी प्रश्नों का संग्रह दे रहे हैं जो कि पिछले परीक्षाओं में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में पूछे गए हैं। किस तरह से क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, कैसे आपको हल करना है, ये आपको समझने की ज़रूरत है। तो देखो बेटा, इसमें पूछा है किसी संख्या का घन किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन से अंक इकाई स्थान पर हो सकते हैं। आपसे बोला है अगर इनका हम घन करें, किसी संख्या का घन करें तो इकाई के अंक पर कौन-कौन से अंक प्राप्त हो सकते हैं, ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपके दिए गए हैं। पहला आपको दिया बेटा इकाई के स्थान पर एक प्राप्त हो सकता है, अथवा दूसरा आठ प्राप्त हो सकता है, तीसरा जीरो से नाइन तक सभी संख्या प्राप्त हो सकती है, और ये आपका नाइन।
प्रश्न आपको क्लियर हुआ? अगर किसी संख्या का घन किया जाए तो निम्नलिखित में कौन से अंक इकाई के स्थान पर प्राप्त हो सकते हैं, ये आपको बताना है। तो देखो भाई, कोई भी संख्या आप करेंगे भाई तो इकाई के अंक पर कौन अंक प्राप्त होगा वो आपको देखने की जरूरत है, आप समझने की जरूरत है। ये सब क्वेश्चन एकदम रट जाओ, एकदम से क्लियर हो जाए, हम आपको बता रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप रटिए, ठीक है। देखो भाई, हमने मान लिया कि यहां से ले लिया कौन सा, जीरो ले लिया, वन लिया, टू लिया भाई, थ्री लिया, फोर लिया, फाइव लिया, सिक्स लिया, सेवन लिया, एट लिया, नाइन लिया। जीरो से नौ तक की संख्या हमने ले लिया। अब देखो जीरो का क्यूब करोगे भाई तो कितना आएगा, जीरो आएगा। वन का क्यूब करोगे भाई वन आएगा। दो का क्यूब करेंगे तो आपको आठ मिलेगा। तीन का क्यूब करोगे तीन त्रिक का नौ मिलेगा। चार का क्यूब करोगे बेटा कितना, अरे सॉरी, दो दूनी चार दूनी आठ, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस। चार का क्यूब करोगे चार चौक सोलह चौका चौसठ मिलेगा। देखते चलिए, पांच का करेंगे भाई एक सौ पच्चीस, छह का करेंगे दो सौ सोलह, सात का करेंगे थ्री थ्री फोर थ्री, आठ का करोगे भैया क्यूब करेंगे आप तो यहां पर आपको पांच सौ बारह और नाइन का क्यूब अगर आप करते हैं तो आप मिलेगा सात सौ उनतीस। अब देखो इनके इकाई के स्थानों पर आपको विचार करना है। हमने जीरो से नौ तक की संख्या ले लिया। जीरो से नौ तक की संख्या को लेने के बाद उनके इकाई के जो स्थान है उस पर आपको विचार करने हैं। देखो कौन कौन से अंक प्राप्त होते हैं। तो देखो पहले बेटा यहां जीरो प्राप्त हुआ, पहला पहला क्या प्राप्त हो गया, जीरो, तो जीरो आपने लिख लिया। दूसरा वन प्राप्त हुआ, वन भी लिख लिया। अब देखो भाई दूसरा क्या, दो भी प्राप्त हो रहा है इकाई के स्थान पर, दो लिख लिया। उसके बाद बेटा तीन भी प्राप्त हो रहा है, तीन को भी लिख लिया। इसके बाद चार प्राप्त हो रहा है, चार को भी लिख लिया। पांच मिल रहा है, पांच को भी मिल लिया। छह, छह भी मिल रहा है बेटा, यहाँ पे, यहाँ पे सात, सात भी मिल रहा है। अब उसके बाद देखो आठ, ये भी आपको मिल रहा है। उसके बाद नौ मिल रहा है। तो अब तो आपको आंसर क्लियर हो गया होगा कि अगर संख्याओं का क्यूब करेंगे तो जीरो से नौ तक की सभी संख्याएं आपको इकाई के स्थान पर प्राप्त हो सकती हैं। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हुआ। ये 2009 में आपका क्वेश्चन पूछा गया था भाई। C is a correct answer.
किसी को असुविधा हो तो बताएं भाई। क्वेश्चन को एकदम डिफाइन करके लेकर चल रहा हूं, कहीं आपको कंफ्यूजन नहीं, न रटने की जरूरत है। एकदम दिमाग में सेट करो कि कैसे हमको सॉल्व, कैसे हमको बताना है, कि प्रश्नों को समझने का तरीका समझें और उसको लगाने का सही तरीका चयन करें। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि आपका 2018 में दो बैच में परीक्षा हुई थी। मॉर्निंग शिफ्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, यूपीपी 2018, 2018 में एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, और किस बैच में बेटा? मॉर्निंग बैच में। प्रश्न क्या है उसको आप देखें। नीचे दी गई <clears throat> संख्याओं में से कौन सी संख्या पूरी तरह विभाजित करने योग्य है? किससे? 24 से। देखिए, पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, ए बी सी डी ये चार आपको दिए गए हैं। पहला दिया है चौदह हजार सात सौ चौवालीस, ठीक है। दूसरा दिया है अट्ठाईस हजार आठ सौ छप्पन, आठ सौ छप्पन, अट्ठाईस हजार आठ सौ छप्पन, ठीक है जी। तीसरा ऑप्शन है यहां पर एक forty three thousand nine seven six, तिरालीस हजार नौ सौ छिहत्तर। चौथा ऑप्शन आपको सत्तावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस। ये संख्याएं विभाजित किससे हो रहे हैं भाई? 24 से, है ना। चार ऑप्शन आपको दिए गए, चौदह सात सौ चौवालीस, अट्ठाईस आठ सौ छप्पन, तिरालीस नौ सौ छिहत्तर और यहाँ पे सत्तावन पाँच सौ अट्ठाईस। ये चारों ऑप्शन आपके सम्मुख दिए गए हैं। इसको डिवाइड करना है बेटा कितना? 24 से। कौन सी संख्या 24 से पूरी तरह विभाजित होगी? ठीक है, कौन सी संख्या 24 से पूरी तरह से विभाजित होगी? देखो बेटा, इसका सिंपल तरीका तो यही है कि आप डिवाइड करो, लेकिन डिवाइड करेंगे तो चारों ऑप्शन को आप डिवाइड करेंगे तो आपको टाइम टेकन तो लगेगा, है ना। तो इसमें आप देखो, इसका ऐड कर लो भाई, चार चार आठ सात पंद्रह चार उन्नीस एक बीस, छः पाँच ग्यारह आठ उन्नीस और दो इक्कीस आठ उनतीस, सात छः तेरह सात बीस दो बाईस तीन पच्चीस चार उनतीस, आठ दो दस पाँच पंद्रह पाँच बीस सात सत्ताईस।
अब आप देखो ये आपका 24 दो धन चार बराबर कितना छः, इसका फैक्टर तीन गुणित दो, ठीक है। अब इसमें आपको देखना भाई इन दोनों फैक्टर से कौन डिवाइड है भैया। आप देखो ये दो से तो डिवाइड, लेकिन तीन से डिवाइड नहीं है, ये नहीं होगा। उनतीस किसी से डिवाइड ही नहीं होता, कोई बात ही नहीं। अब आप देखो भाई यहां से आपको मिल रहा है क्या, सत्तावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस। तो सत्तावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस में अगर आप तीन से डिवाइड करोगे तो थ्री नाइन जा आपको मिल जाए कितना, ट्वेंटी सेवन। तो इसको डिवाइड करके आपको मैं दिखा भी दे रहा हूं, twenty four five seven five two eight, ठीक। तो आप ध्यान दो भाई, ये हो जाए कितना, टू जा फोर्टी एट, सत्रह में से आठ गया कितना नौ, ये हो गया पाँच, ठीक है। <clears throat> तो आपको मिल गया कितना यहाँ से नाइन्टी फाइव। अब आप थ्री टाइम्स यहाँ पे ले जाओ, चौबीस तिया बहत्तर, पाँच में से दो गया आपका हो गया कितना तीन, नौ में सात गया दो, आपको मिलेगा यहाँ से टू, दो सौ बत्तीस। अब यहाँ से आप नाइन टाइम्स अगर ले जाओगे कितना, नौ बार ले जाओगे, नौ चौक छत्तीस, नौ दूनी अठारह, तीन इक्कीस, बारह में छः गया छः, एक कैंसिल, वन सिक्सटी एट है ना। अब यहाँ पे सेवन टाइम्स आप ले जाओ कितना, सात बार, सात बार अगर आप ले जाओगे तो सात चौक अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, दो सोलह, ये आपका कैंसिल हो गया। यानी कि चौबीस से जो पूरी तरह विभाजित होने वाली संख्या है वो कौन सा है भाई, आपका चौथा है। तो देखो यहां पर थोड़ा सा बचत आपको हुई, इन दोनों क्वेश्चन को टेकअप नहीं करना, इन दोनों को केवल करना है। उनतीस आ रहा भाई विषम, तो ये तो कटेगा नहीं चौबीस से, यानी छह से डिवाइड नहीं होना है। उसके फैक्टर दो और तीन आ रहे तो उसमें से पहली और दूसरी संख्या आपकी डिवाइड होनी थी, जिसमें से हमने चेक किया तो आपको मिला क्या, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट मिला, यानी सत्तावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस, यानी फोर्थ ऑप्शन आपका क्या हो गया, करेक्ट हो। इस तरीके से ये संख्या चौबीस से पूरी तरह क्या होगी, विभाजित हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न बेटा आपका है, ये मेरे ख्याल से चौथा प्रश्न आपका हो गया और पांचवा क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। ये जो छठा क्वेश्चन आपको मिल रहा है ये भी 2018 मॉर्निंग बैच में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। 2018 मॉर्निंग बैच में ये भी प्रश्न आपका पूछा गया है। क्वेश्चन देखें, आपसे बोला है सबसे बड़ी चार अंकों की संख्या जो 15, 25 और 35 से प्रत्येक द्वारा विभाजित करने योग्य है। देखो बेटा, बहुत ही इस तरह के सवाल बहुत ही पूछे जाते हैं और प्रायः आप गलत करते हो तो कंफ्यूजन होता है, इसलिए गलत करते हैं। ठीक, उस कंफ्यूजन को आज आप दूर करें। आपको जो संख्याएं दी गई भाई 15, 25 और 35 दी गई, 15, 25 और कितना दिया है 35। इनसे चार अंकों की विभाजित होने वाली बड़ी से बड़ी संख्या आपको प्राप्त करनी है। चारों विकल्प आपके दिए गए हैं यहां पर। यहां दिया भाई nine nine seven five, nine nine seven five पहला ऑप्शन, दूसरा नाइन नाइन टू फाइव, तीसरा आपको दिया गया है नाइन एट सेवन फाइव, चौथा ऑप्शन आपके पास है नाइन एट टू फाइव। चार अंकों की सबसे बड़ी से बड़ी वह संख्या जो 15, 25 और 35 से पूर्णतः विभाजित हो जाए, उन संख्याओं को हमें प्राप्त करना है या उस संख्या को हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो आपको यहां पर क्लियर होनी चाहिए भाई, ये आपको क्लियर होना चाहिए क्या कि चार अंकों की बड़ी संख्या होती क्या है। सबसे बड़ी संख्या क्या होती भाई? नाइन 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 नाइन, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे है ना। सभी को ये बात क्लियर होनी चाहिए। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितनी होती है? नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। अब आप देखो जो संख्या आपको दिया गया पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, इसका आप क्या निकालोगे भाई? एलसीएम फाइंड करोगे। तो एलसीएम निकालने का तरीका आप देख लो, पंद्रह फैक्टर मेथड से निकालना हो, फैक्टर निकालो भाई। फिफ्टीन का लिखो कितना, थ्री इंटू फाइव, पच्चीस का लिखो कितना, फाइव इंटू फाइव, पैंतीस का लिखो कितना, सेवन इंटू फाइव। इसका आपको निकालना है क्या बेटा, एलसीएम पहले आप फाइंड करोगे, एलसीएम ऑफ दिस नंबर। तो देखो एलसीएम में जो नंबर कॉमन होता है उसको एक बार लिखते हैं, फाइव लिखोगे, और जो नंबर कॉमन नहीं होते उसको पूरी तरह से उतार लिए जाते हैं। क्लियर? जो कॉमन है उसको पहले लिख लिया, जो नहीं कॉमन उसको three into five into seven, इसका मल्टीप्लाई कर लीजिए। <clears throat> पच्चीस पंचे पचम पच्चीस तिया पचहत्तर गुणित सात, सात पचे पैंतीस उनचास, और कितना बेटा उनचास और तीन हो गया कितना? बावन। पाँच सौ पच्चीस आपको प्राप्त हो गई। ठीक है, अब आप देखो एलसीएम लेने पर 525 आपको मिल गया। अब 525 से 9999 में आप क्या करोगे, यहां पर डिवाइड कर दोगे। ठीक है, एलसीएम निकालने के पश्चात चार अंकों की जो बड़ी संख्या है उसमें 525 से आप डिवाइड करोगे तो मिलेगा कितना, पहले यहां पर आप ले जाइए कितना, वन टाइम्स 525, नौ में से पाँच गया चार, नौ में से दो गया सात, नौ में से पाँच गया चार, चार सौ चौहत्तर। अब आप देखो यहां पे नाइन आप यहां पर उतार लीजिए। ठीक है, जब नौ यहां पर उतार लेंगे तो अब कितना बार जाएगा भाई, यहां पे नाइन टाइम से ले जाओ, नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ दूनी अठारह, चार बाईस, नौ पच्चीस पैंतालीस, दो सैंतालीस। बेटा कितना है, नाइन माइनस फाइव आपको फोर मिल गया, ये आपको टू मिल गया। शेषफल आपको जो मिलेगा उसी का यहां पर रोल है। शेषफल आपका हो गया कितना, चौबीस। इस चौबीस को नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से अगर घटा दोगे तो संख्या आपको मिल जाएगी। तो संख्या हो गई कितना, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे माइनस ट्वेंटी फोर। जो भी रिमाइंडर आएगा उसको माइनस करना है। तो नौ में से चार गया बेटा कितना, पाँच, नौ में से दो गया कितना, सात, नौ नौ। तो कितना आ गया भाई, नौ हज़ार नौ सौ पचहत्तर। ये आपको मिला, जो कि आपका ऑप्शन नंबर एक सही है, यानी ए आपका यहां पर जो है कंप्लीट रूप से सही है। तो इस प्रकार से आपको ये संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो बेटा इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अभी मेरे साथ टाइम आपको लगेगा, लेकिन जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे, क्योंकि इसके बाद मैं प्रैक्टिस सेट भी कराऊंगा, उसमें मिक्स होगा। अभी तो मैं आपको चैप्टर वाइज लेके चल रहा हूं, पहले नंबर सिस्टम का, फिर इसके बाद, फिर इसके बाद हर चैप्टर के जो क्वेश्चन पूरे पिछले उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को पहले मैं आपको अडॉप्ट कराऊंगा, कंप्लीट कराऊंगा, उसके बाद तब प्रैक्टिस सेट लेकर आऊँगा। इस तरह से आपका बहुत अच्छी तरह से रिवीजन हो जाएगा, आपकी स्पीड बढ़ जाएगी और आसानी से आप इन क्वेश्चन को टेकअप करेंगे। तो thank you. हमारे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।